पंचायत मेगिन तैसील खारी जिला रामबन के लोग जिला रामबन के महासचियू मुहम्मद सलीम बट और अन्य वरिष्ट भाजपानेता निसार एहमद माटो की मौजूदगी में भारतिजनता पाइटी में सामिल हो गए भाजपा में सामिल होने वाले 60 से अधिक लोगों ने कहा कि हम 70 वर्सों से कई मूलभूस स्विधाओं से वंचित हूँ उन्होंने यह भी कहा कि कई योजनाएं जो 1947 से लेकर आज तक भारत सरकार दोवारा सुरू की गई थी एक भी योजना गरीब लोगों तक नहीं पहुँची है मंजीट के लोगों ने यह भी कहा कि यह भारत में किवल सरकार है जो विभिन योजनाओं के माध्यम से हर गरीब लोगों के घर घर पहुँच रही है उन्होंने अभी कहा कि यह भाजपा में सामिल होने का मुख्य कारण है भाजपा के महास्तरचिव राम बंजिला मुहम्मद सलीम ने कहा कि आपकी मांग को पूरा करना हमारी जिम्मेदारी है तो मार्ज से आज तक यह लंगर जो है बाजपा का बंद है अभी कोई इसका आडर नहीं मिला है में यहां लोग आते हैं बहुत पहले तो बंद थे लोग भी बंद थे नहीं आ रहे थे आप खुला है जिससे बाद काफी लोग आ रहे हैं काफी रश्व रहा है लेकर अब लो महरत से लेकर पंच माचान मामेना है तो हम यह नहीं कह सकते हैं अब गोर्मेंट अगर कोशिश करें तो इसको खोड़ दे तो बहुत लोग मजबूर हैं लोग दूर दूर से आते हैं तो हम अर्ज करें कि लंगर खोड़ आए तो यहां बहुत जम्मो किश्मीर हंदिस्तान से लोग आ रहे हैं और यहां इस वक्त जो प्राबलम चले रही है वो यह है कि यहां खाने का कोई इंतराम नहीं है हो तल भी जो इहां मैदूर किस्म करें हैं क्यूंकि पैले यहां जंगत छरीव का खाना चलता था इस वज़या से यहां लोगोंने कोई भी होटल नहीं रह तो हम रिक्वेस्ट करें गुष्ट करें कि यहां खाने का बहुत जद्धी जद्धी हो सकता है उसको खोला जाए तो लोगों की परिशानी हल यह बाबा कि रामशा वाथ्चा द्यारत है तो यहां लाखों की पैदार में लोग आ रहे हैं इतना चड़ावा हो रहा है तो अब उनको रूम नहीं मिलता तो वाप जाते हैं यहां से करना जाते हैं घणारश एक शक्रावनियोंसे के जितना भी जद्धी हो सके इसको खोला जाए जिस अछेसांसे ख़ना जाते हैं इसको खोला जाए